Hello students, welcome to my channel. बच्चों, आज क्लास टेंथ 2023 का गणित का पेपर 822 DY जो कि पेपर कोड है, ये सेट नंबर 822 DY, ये पूरे पेपर का कंप्लीट सलूशन आपके लिए हाजिर है। तो इसको देखें और समझें, इसका फ़ायदा उठाएं। इसमें खंड अ में क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के और ये 20 तक ये बहुविकल्पीय प्रश्न है। खंड ब जो कि डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन होता है, इसमें 21, 22, 23, 24, 25 तक क्वेश्चन होते हैं। देखिए ये सोल्यूशन देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का। बिंदु P टू माइनस थ्री और Q टेन वाई के बीच की दूरी 10 मात्रक है, तो y का मान क्या होगा? तो जो डिस्टेंस का सूत्र होता है, डिस्टेंस फार्मूला लगाते हैं, d बराबर under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, उस सूत्र का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर ये टेन माइनस टू का होल स्क्वायर और ये y प्लस थ्री का होल स्क्वायर। अब ये दिया गया है कि बीच की दूरी दस मात्रक है तो टेन का स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे तो y की वैल्यू जो है ये आ जाएगी थ्री और माइनस नाइन, यानी माइनस थ्री और नाइन, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया। संख्या एक सौ उनतीस बटा एक सौ पच्चीस के दशमलव प्रसार में अंकों की संख्या होगी। अगर आप इसको भाग देते हैं, देखिए दशमलव में इसमें जो है एक दो तीन शून्य आएंगे, यानी दशमलव के बाद तीन अंक होंगे, तो दशमलव प्रसार में अंकों की संख्या हो जाएगी तीन। यदि छब्बीस एक सौ छप्पन का लघुत्तम समापवर्तक एक सौ छप्पन है तो महत्तम समापवर्तक का मान क्या होगा? तो आपने सूत्र पढ़ा हुआ है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लघुत्तम समापवर्तक गुणे महत्तम समापवर्तक। तो इस तरह से महत्तम समापवर्तक हो जाएगा दोनों संख्याओं का गुणनफल बटा लघुत्तम, तो यह आ जाएगा छब्बीस, ऑप्शन नंबर बी। वह बड़ी से बड़ी संख्या जिसमें 245 और दस सैंतीस को विभाजित करने पर प्रत्येक दशा में शेषफल पांच प्राप्त होता, तो वह संख्या कौन सी होगी? तो 245 में से पाँच घटा लें 240 हो गया, दस सैंतीस में से पाँच घटा लें दस बत्तीस हो गया। अब इन दोनों का अगर हम यूक्लिड एल्गोरिथम से जो है निकाल लें तो ये मिल जाएगा हमें एच सी एफ इसका 24। यदि समीकरण two x square plus x plus six बराबर जीरो का एक मूल टू है तो ए का मान क्या होगा? अब इस समीकरण में हम रख देते हैं x के जगह पर टू, तो टू का स्क्वायर और प्लस ये a into two plus six, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ए का मान आ जाएगा माइनस सेवन।
क्वेश्चन नंबर छह, दो संख्याओं के योगफल और अंतर क्रमशः आठ और दो हैं तो संख्याएँ होंगी। तो देखिए x प्लस वाई बराबर आठ हो गया, x माइनस वाई बराबर दो हो गया, दोनों को जोड़ेंगे तो y कट गया, टू एक्स बराबर टेन, तो x बराबर पाँच, तो y बराबर तीन आ जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी। समीकरण four x square minus twelve x plus nine equals to zero के मूल होंगे, तो हम निकाल लेते हैं इसका डिस्क्रिमिनेंट, विविक्तिकर। तो d बराबर b square minus four a c आ गया ज़ीरो, और जब ये ज़ीरो आता है तो इसका मतलब क्या होता है कि जो उसके मूल हैं यह वास्तविक हैं और बराबर है, तो ऑप्शन नंबर सी। दो बिंदुओं दो तीन और चार एक के बीच की दूरी होगी, डिस्टेंस फार्मूला लगाएँगे तो यह आ जाएगा टू रूट टू, यानी option number C. Two three x square minus two x plus one by three बराबर ज़ीरो का विविक्तिकर होगा। तो अगर हम इस समीकरण को बी स्क्वायर यानी a x square minus b x plus c बराबर ज़ीरो है, तो ये विविक्तिकर निकालें तो डी बराबर minus b square minus four a c, तो ये भी आ गया ज़ीरो, तो यानी इसका विविक्तिकर क्या होगा, शून्य होगा। क्वेश्चन नंबर टेन, दिए गए चित्र में त्रिभुज एबीसी के आधार बीसी के समांतर रेखाखंड डीई खींचा गया है। इस फिगर को आप देख रहे होंगे। तो अब इसमें क्या होता है, ए डी बटा डी बी बराबर ए ई बटा ई सी, ये वैल्यू रखेंगे तो ए डी का मान आ जाएगा दो दशमलव चार, ऑप्शन नंबर सी। दो समरूप त्रिभुजों की ऊंचाइयाँ क्रमशः थ्री सेंटीमीटर और फोर सेंटीमीटर हैं, त्रिभुजों के क्षेत्रफलों में अनुपात होगा। तो समरूप क्षेत्रफलों का जो अनुपात होगा यह दोनों ऊंचाइयों के वर्ग का अनुपात के बराबर होगा। तो तीन बटा चार का स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा नौ बटा सोलह, यानी इसमें अनुपात हो जाएगा नौ बटा सोलह, ऑप्शन नंबर ए। त्रिज्य खंड ओ ए बी का क्षेत्रफल होगा, तो ये देख रहे हैं कि 30 डिग्री का है, 30 डिग्री है तो इसका मतलब हो गया कि 360 डिग्री पर पाई आर स्क्वायर होगा। तो अब त्रिज्य खंड का निकालेंगे तो 30 degree upon 360 into pi r square, ये निकाल देंगे तो ये आ जाएगा 4.19 centimetre square, option number B. 13, two tan square forty five plus cos square thirty minus sine square sixty का मान होगा, तो ये इसकी वैल्यू सॉल्व करेंगे मान रख करके तो ये आ जाएगा two, option number C. Question number fourteen, cos square sixty seven minus sine square twenty three का मान होगा। तो देखिए cos square sixty minus sine square twenty three है, तो इस 23 को 90 माइनस सिक्सटी सेवन लिख सकते हैं, तो साइन बदल जाएगा, कास हो जाएगा, फिर ये वैल्यू हो जाएगी ज़ीरो, सी ऑप्शन।
किसी त्रिभुज एबीसी में एंगल सी 90 और tan A one upon root three है तो इसका मान होगा, तो देखिए क्या है, sine A cos B plus cos A sine B, ये सूत्र किसका है, साइन ए प्लस बी का। अब देखिए सी 90 डिग्री है, सी 90 डिग्री है तो इसका मतलब हो गया कि ए प्लस बी बराबर 180 माइनस सी, 180 में से ये 90 निकल गया तो 90, तो ए प्लस बी की जगह सीधे हम 90 रखें, साइन 90 का मान होता है 1। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, इसलिए हम यहाँ पर इसका यूज करके इसको निकाल सकते हैं। अदरवाइज हम ये टेन थीटा बराबर पी बाई बी रखेंगे, हाइपोटेन्यूज निकालेंगे और फिर मान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 16, निम्नलिखित सारणी का माध्य होगा। तो अब इसका जो है माध्य निकालने के लिए आपको ये वर्ग अंतराल है, फिर इसके बाद इसका x निकालेंगे, f दिया हुआ है, फिर एफ एक्स निकालेंगे तो summation F x upon summation F यह जाएगा चौबीस दशमलव छः, ऑप्शन नंबर बी। यदि एक वृत्त का परिमाप एक वर्ग के परिमाप के बराबर है, वृत्त का परिमाप, तो वृत्त का परिमाप सरकमफरेंस यानी टू पाई आर हो गया, और वर्ग का परिमाप तो चार गुणे भुजा तो बराबर है। तो देखिए टू पाई आर बराबर फोर ए है तो आर बटा ए का मान हो जाएगा टू अपान पाई, फिर क्षेत्रफल में अनुपात तो पाई आर स्क्वायर बटा ए का स्क्वायर मान रखेंगे तो आ जाएगा चौदह बटा ग्यारह, ऑप्शन नंबर बी। एक आयताकार कागज 40 सेंटीमीटर गुणे 22 सेंटीमीटर को मोड़कर एक खोखले बेलन के आकार में बनाया जाता है जिसकी ऊंचाई 40 है। तो जब ऊंचाई 40 है तो इसका मतलब कि जो घेर के बनाया गया है वह कितना हुआ, सरकमफरेंस उसका 22 सेंटीमीटर, तो टू पाई आर बराबर 22, तो आर बराबर आ जाएगा 3.5 सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित सारणी का माध्यक वर्ग होगा। तो देखिए इसमें क्या करते हैं आप, इसकी संचयी बारंबारता निकालते हैं। संचयी बारंबारता देखिए सात पांच बारह, बारह सोलह अट्ठाईस और फिर चालीस बयालीस, और फिर क्या करते हैं एन निकालते हैं, तो एन का मान बयालीस है, एन बाई टू करेंगे, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन किसमें आएगा, अट्ठाईस में आएगा, अट्ठाईस के सामने का क्या है बीस से तीस है, तो ये वर्ग हो जाएगा सी बीस से तीस। यदि किसी बंडन के माध्य और माध्यक क्रमशः चौबीस दशमलव पांच और छब्बीस है तो बहुलक क्या होगा, बहुलक के लिए सूत्र होता है थ्री माध्यक माइनस दो माध्य, मान रखेंगे आ जाएगा twenty nine, option number C. इस प्रकार से आपने देखा कि क्वेश्चन नंबर एक से बीस तक का ये पूरा सोल्यूशन हो गया, जिसको कि आप ओ एम आर सीट पर गोला रंग करके करते हैं। चलिए अब इसका देखते हैं सेक्शन बी का डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन, जो कि क्वेश्चन नंबर 21, 22, 23, 24 और 25 है। क्वेश्चन नंबर 21 में ये देखिए क ख ग घ अंग और च, ये छह क्वेश्चन दिए गए हैं, ये दो नंबर के क्वेश्चंस होते हैं। तो ये देखिए क्या है, पहले में छः सौ सैंतीस बटा सात हज़ार दो सौ अस्सी है। अब यहाँ पर इसको हम ब्रेक करेंगे। ब्रेक करने का मतलब है इसके फैक्टर करेंगे। तो फैक्टर करेंगे तो अब ये बताना है कि ये शांत है या अशांत है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये इस रूप का नहीं है। इसके लिए क्या होता है कि टू पावर यम और फाइव पावर एन के फॉर्म का होना चाहिए, लेकिन इस रूप का सिर्फ नहीं है। इसका मतलब हो गया कि इसका दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती होगा। ख में दिया गया है कि साइन थ्री ए बराबर cos A minus twenty six. तो देखिए अब इसको जो है थ्री ए को हम क्या लिख सकते हैं, कास नाइन्टी माइनस थ्री ए लिख सकते हैं बराबर cos A minus twenty six, दोनों तरफ बराबर कर देंगे तो नाइन्टी माइनस थ्री ए बराबर ए माइनस ट्वेंटी सिक्स। तो अब इससे ए का मान आ जाएगा ट्वेंटी नाइन। इक्कीस के ग में दिया गया है शंकु के आधार की त्रिज्या और ऊंचाई दी गई है। तिर्यक ऊंचाई पूछा है तो तिर्यक ऊंचाई के लिए सूत्र होता है under root R square plus H square. यहाँ पर मान रखेंगे तो 3.5 का स्क्वायर प्लस 12 का स्क्वायर, ये टोटल आ जाएगा एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच और इसका इस वर्ग मूल निकालेंगे तो आ जाएगा 12.5 सेंटीमीटर। अगले पार्ट में ये एक्स एफ ये दिया गया है तो इसका सी एफ निकालेंगे और एफ एक्स निकालेंगे। तो समांतर माध्य दे दिया गया है कि इक्कीस दशमलव पाँच है। इसकी सहायता से जो अननोन वैल्यू ये पी है, पी का मान निकालना है। तो समांतर माध्य समेशन एफ एक्स बटा समेशन एफ होता है, यहाँ पर मान रखेंगे। जब इसका मान रखेंगे तो यह आएगा इक्कीस दशमलव पाँच दिया हुआ है। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो पी का मान आपको प्राप्त हो जाएगा फाइव। इक्कीस का घ हो गया। अब इसके बाद इसका अंगा है। अब इसमें जो है माइनस एक छः माइनस तीन दस छः माइनस आठ, यानी तीन दस और इसको मिलाने पर माइनस एक छः इसको किस अनुपात में विभाजित करेगा ये निकालना। तो मान लेते हैं कि के अनुपात एक में विभाजित करेगा तो सूत्र क्या होता है, M X two plus N X one upon M plus N, इसी तरह से M Y two plus N Y one upon M plus N. अब यह मान रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे एक्स और वाई दोनों का मान दिया गया है तो यहाँ पर हम किसी एक को एक्स कोऑर्डिनेट के लिए या वाई कोऑर्डिनेट के लिए बराबर कर दें। तो चलिए हम एक्स कोऑर्डिनेट के लिए बराबर करते हैं तो सिक्स के माइनस थ्री अपान के प्लस वन बराबर माइनस वन। अब यहाँ से के का मान निकालेंगे आप तो के का मान आ जाएगा टू बाई सेवन, यानी K is to one two is to seven, यानी दो अनुपात सात में यह इसको बांटेगा।
इक्कीस का च, यहाँ पर यह दिया गया है कि एक्स वाई बिंदुओं तीन छह माइनस तीन चार से सम दूरस्थ है, इसका मतलब दोनों के बीच की दूरी क्या होगी, बराबर होगी। तो जब बराबर होगी तो यहाँ से इसके बीच की दूरी और यहाँ से इसके बीच की दूरी इक्वेट करते हैं। इक्वेट करेंगे, दोनों तरफ का स्क्वायर रूट हटा देंगे और इसके बाद वर्ग करेंगे। तो देखिए ये जो नाइन इससे कट गया, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, प्लस वाई स्क्वायर से प्लस वाई स्क्वायर कट गया। अब जो बचा उसको आप उतारेंगे और ये आ जाएगा थ्री एक्स प्लस वाई बराबर फाइव। ये है इसका समीकरण। अब इसके बाद बाईस, बाईस में भी ये देख रहे होंगे क ख ग घ अंग और च क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन चार नंबर के हैं क्वेश्चन। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें द्विघात समीकरण जो two x square minus four x plus three बराबर जीरो दिया गया है, तो यहाँ से हम ए बी सी मान निकाल लें, फिर विविक्तिकरण निकालेंगे डिस्क्रिमिनेंट। तो ये जो है हमें प्राप्त हुआ माइनस आठ। तो b square minus four a c जब ऋणात्मक होता है तो क्या होता है, उसका कोई वास्तविक मूल प्राप्त नहीं होता है, यानी इसके जो मूल होंगे यह काल्पनिक होंगे। तो हम ये कहते हैं कि इसका कोई मूल नहीं होगा। ख, दो संख्याएँ दी गई हैं, दो सम संख्याएँ दी गई हैं और उन संख्याओं का जो वर्ग है 340 के बराबर है। तो x और x प्लस टू मान लिया, दोनों का वर्ग करके जोड़ेंगे तो जोड़ने के बाद जो है समीकरण बनेगा। ये समीकरण बनाने पर प्राप्त होगा, ये देखिए फैक्टर आ गया x plus fourteen x minus twelve, तो ये माइनस आ जाएगा, x का मान आ जाएगा माइनस चौदह और बारह, ऋणात्मक संख्या नहीं लेंगे तो x बराबर बारह हो गया। तो पहली संख्या अगर बारह हो गई तो दूसरी संख्या बारह प्लस दो यानी चौदह होगी, तो पहली संख्या बारह होगी और दूसरी संख्या चौदह होगी। बाईस का ग, एक त्रिभुज एबीसी बनाइए जिसमें बीसी छह सेंटीमीटर है, एबी 4.5 सेंटीमीटर है, एंगल एबीसी 60 डिग्री है। फिर एक दूसरे त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएँ त्रिभुज एबीसी की संगत भुजाओं की तीन बटा चार गुनी हों। तो चलिए सबसे पहले तो हम बीसी खींचते हैं। बीसी खींचने के बाद बी पर 60 डिग्री का कोण बनाएँगे और एक लाइन खींचेंगे। फिर यहाँ से बी से 4.5 सेंटीमीटर के एक आर्क लगाएँगे, ये इसको कट करेगा, इसको मिला दिया, त्रिभुज एबीसी बन गया। अब बी से नीचे की तरफ एक लाइन खींचते हैं जिसमें एक न्यून कोण बनाएँगे और इसको चार बराबर आर्क लगाते हैं। चौथे आर्क को चार आर्क क्यों लगाया, क्योंकि तीन बटा चार है, यानी नीचे चार है, चार भाग में इसको हमने बांट लिया, इससे बी फोर सी को मिला दिया। अब इसके बाद ऊपर आप देख रहे हैं कि इसका तीन बटा चार होना चाहिए, तो बी थ्री से बी फोर सी के पैरेलल एक लाइन खींचते हैं, यह लाइन सी डैश पर मिलता है। अब जो है फिर सी ए के पैरेलल सी डैश से खींचते हैं तो सी ए डैश। अब इस प्रकार इसमें स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन इसके लिख देंगे, जिस प्रकार से आपने काम किया इसमें वैसे वैसे इसमें लिख डालेंगे। अगला क्वेश्चन है, एक प्रकाश स्तंभ के शिखर से देखने पर समुद्र में दोनों जहाजों के अवनमन कोण क्रमशः 30 डिग्री और 45 डिग्री हैं। यदि प्रकाश स्तंभ के एक ही ओर एक जहाज दूसरे जहाज के ठीक पीछे 50 मीटर की दूरी पर है तो समुद्र तल से प्रकाश स्तंभ की ऊंचाई, तो देखिए फिगर बनेगा, ये एच इसकी ऊंचाई है, ये 45 डिग्री पर है और ये 30 डिग्री पर है। तो अब यहाँ पर हमें फाइंड करना है एच का मान। तो त्रिभुज जो है हम ले लेते हैं ए डी सी पहले, ए डी सी, इसमें टेन पैंतालीस बराबर एच बटा एक्स, तो एक्स का मतलब हो गया कि एच बराबर एक्स मिल गया। फिर ये बी डी सी में tan thirty h upon x plus fifty, तो टेन थर्टी का मान one upon root three, h upon x x plus fifty, तो एच प्लस फिफ्टी बराबर यहाँ से मान भी रख देंगे तो रूट थ्री एच आ जाएगा। तो यहाँ से एच का मान निकाल लेंगे, एच का मान आ जाएगा अड़सठ दशमलव तीन एक मीटर, यानी स्तंभ की जो ऊंचाई है sixty eight point three one metre होगी। अब इसका देखिए अंग, निम्नलिखित सारणी से समांतर माध्य ज्ञात कीजिए। पचास, ये पाँच से कम, दस से कम इस तरह से है, तो इसको हम पहले टेबुलेट करेंगे तो ये सारणी बनेगी। एक्स का मान हम बना लेते हैं जीरो से पाँच, पाँच से दस, दस से पंद्रह से बीस। अब देखिए ये तीन, दस, पच्चीस इस तरह लिखा हुआ है, तो पाँच से कम तीन है, थ्री हो गया, तो दस से कम दस है, तो इसका मतलब कि पाँच से दस में कितने आएंगे, दस माइनस तीन यानी सात। इसी तरह से पंद्रह से कम पच्चीस दिया है, तो पच्चीस में से ये दस घट जाएगा तो आ जाएगा पंद्रह, और इस प्रकार से हम इसको निकाल लेंगे। तो एफ आई हो गया, फिर इसके बाद ये एक्स आई, इसका हाफ दोनों को जोड़ करके lower limit upper limit upon two होता है, और फिर आप एफ आई एक्स आई निकालेंगे, समेशन एफ आई एक्स आई, और समांतर माध्य का जो सूत्र है summation F I X I upon summation F I, यानी एक्स बार हो गया चौदह सौ पचासी बटा अस्सी, अब ये मान हो गया अठारह दशमलव पाँच छः। च निम्नलिखित बारंबारता बंटन से माध्यक ज्ञात कीजिए। माध्यक तो वर्ग अंतराल, बारंबारता, इसके लिए संचयी बारंबारता ये बना लेंगे। अब यहां पर आप देखिए एन का मान पचास है तो एन बाई टू पच्चीसवां हो गया, पच्चीसवां किस में पड़ेगा, चालीस से पचपन में पड़ेगा। माध्यक वर्ग हो गया चालीस से पचपन, यानी इसमें एल का मान लोअर जो होगा ये चालीस हो गया। सी एफ कितना हो गया, तेरह हो गया, जस्ट एक पहले वाला होता है, और एफ का मान हो गया बीस, और वर्ग अंतराल में जो अंतर है एच पंद्रह का है। तो इस तरह से माध्यक बराबर L plus N by two minus C F upon F into H, यहाँ पर मान रख देंगे। मान रखने के बाद कैलकुलेशन कर लीजिए, माध्यक आ जाएगा forty nine. Question number twenty three, छह नंबर का क्वेश्चन है। इसमें दो पार्ट होते हैं, दोनों में से कोई एक करना होता है। तो ये फर्स्ट पार्ट है। निम्नलिखित समीकरण को हल कीजिए। Two into two x minus one upon x plus three minus three x plus three upon two x minus one, ये दोनों देख रहे हैं कि एक जैसा है, तो हम इसको m या n के रूप में मान सकते हैं। तो चलिए मान लेते हैं हम कि two x minus one upon x plus three बराबर m, तो ये इसका रेसिप्रोकल है, तो एक बटा हो जाएगा। तो ये हो गया two m minus three upon m बराबर फाइव। इसको सिंप्लीफाई करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करके, और ये इक्वेशन बन जाएगा two m square minus five m minus three बराबर जीरो। इसका फैक्टर कर लीजिए, फैक्टर कर लेंगे तो ये आ जाएगा m minus three two m plus one बराबर जीरो, यानी m का मान थ्री हो गया और माइनस वन बाई टू। अब two x minus one upon x plus three को एक बार थ्री रखेंगे और एक बार माइनस वन बाई टू रखेंगे। तो इस तरह से जब two x minus one upon x plus three बराबर थ्री रखेंगे तो एक्स बराबर माइनस टेन आ जाएगा, जब माइनस वन बाई टू रखेंगे तो माइनस वन अपान फाइव आ जाएगा। तो एक्स का जो मान है यह माइनस टेन और माइनस एक बटा पांच होगा। इसका जो अथवा पार्ट है, इसमें दिया है कि दो अंकों से बनी एक संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योगफल छाछठ है। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो है तो संख्या ज्ञात कीजिए। तो चलिए मान लेते हैं कि इकाई की संख्या x है और दहाई की संख्या y है। तो इस तरह से जो संख्या होगी दस एक्स प्लस वाई और पलटने पर दस वाई प्लस एक्स होगी। अब ten x plus y plus ten y plus x बराबर छाछठ, तो ये एक्स प्लस वाई बराबर मिल जाएगा सिक्स और दोनों का अंतर जो है वो टू है। अब दोनों को जोड़ दीजिए तो ये टू एक्स बराबर एट, तो एक्स बराबर फोर हो जाएगा। अब एक्स प्लस वाई बराबर छः है, से y का मान छः माइनस एक्स रखेंगे तो ये y का मान आ जाएगा टू। तो इस तरह से जो संख्या होगी हो जाएगी ट्वेंटी फोर, क्योंकि आपने क्या माना है, दहाई का अंक y है और इकाई का अंक x है, तो टू फोर हो गया, संख्या twenty four. Twenty four question number. साठ मीटर ऊंचे किसी भवन के शिखर से किसी मीनार के शिखर और पाद के अवनमन कोण क्रमशः तीस और साठ डिग्री है, मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो इस तरह का क्वेश्चन आपने किया। ये साठ मीटर ऊंचा कोई भवन है, यहां से हम इस मीनार को देख रहे हैं, किसी मीनार के शिखर और पाद के अवनमन कोण तीस और साठ है। ये देखिए अवनमन कोण, तो ये यहां से हम देख रहे हैं ना, तो जब यहां से देख रहे हैं तो उस केस में क्या होगा, देखिए ये थर्टी डिग्री है और ये सिक्सटी डिग्री है।
अब इसका जो है एक ये ट्रायंगल बना लेंगे यहाँ से और एक दूसरा बनेगा यहाँ से। अब इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो एबीसी में tan sixty, sixty upon x, तो एक्स का मान आ जाएगा सिक्सटी अपान रूट थ्री और ये हो जाएगा बीस रूट थ्री। इसी तरह से ए ई डी में निकालेंगे तो tan thirty, A upon E D मान रखेंगे और मान रखने के बाद फिर इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो एच का मान आ जाएगा फोर्टी मीटर। एक चिड़िया 80 मीटर ऊंचे पेड़ पर बैठी है। पृथ्वी तल के किसी बिंदु से चिड़िया का उन्नयन कोण 45 डिग्री है। चिड़िया क्षैतिज दिशा में अब इस प्रकार उड़ती है कि उसकी पृथ्वी तल से ऊंचाई समान रहती है। दो सेकंड बाद उसी बिंदु से चिड़िया का उन्नयन कोण 30 डिग्री हो जाता है, तो चिड़िया के उड़ने की चाल ज्ञात कीजिए। तो देखिए, पहले चिड़िया यहां पर है, ए पर, ए पर है और ये कोण बनता है 45 डिग्री का। फिर चिड़िया यहां से उड़ती है, दो सेकंड में यहां पहुंचती है डी पर। जब डी पर पहुंचती है ऊंचाई उतनी ही है, लेकिन अब कोण बदल गया 30 डिग्री। तो एक त्रिभुज हो गया एबीसी और एक त्रिभुज हो गया सी डी ई। तो इसमें जो है हम फाइंड करेंगे तो एबीसी में टेन पैंतालीस बराबर ए बी बटा बी सी, तो बी सी बराबर 80 मीटर आ गया। डी ई सी में tan thirty, D upon E C, तो इससे मिल जाएगा ई सी का मान एट्टी रूट थ्री। अब यहाँ पे मान रखेंगे तो एच बराबर हो गया साठ माइनस बीस यानी चालीस। तो ई बी बराबर ई सी माइनस बी सी, ये मान रखेंगे। तो जब ये मान रखेंगे तो यहां से क्या आ जाएगा eighty root three minus one metre और रूट थ्री माइनस वन एक, एक दशमलव सात तीन दो माइनस एक तो दशमलव सात तीन दो गुणा कर देंगे तो अट्ठावन दशमलव पाँच छह मीटर। अब चिड़िया की उड़ने की चाल है तो चाल बराबर दूरी बटा समय होता है, कितनी दूरी और कितना समय, तो अट्ठाईस दशमलव पाँच छह मीटर दूरी और समय दो सेकेंड, तो आ गया उनतीस दशमलव दो आठ मीटर पर सेकेंड। यानी चिड़िया जो ए से उड़ करके डी तक जा रही है, किस चाल से उड़ के गई, यह गई उनतीस दशमलव दो आठ मीटर पर सेकेंड की चाल से। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, धातु के एक ठोस गोले को पिघलाकर जिसकी त्रिज्या दस दशमलव पांच सेंटीमीटर है, छोटे ठोस शंकुओं में दोबारा ढाला जाता है, जिनकी प्रत्येक की त्रिज्या तीन दशमलव पांच सेंटीमीटर और ऊंचाई तीन सेंटीमीटर है। इस प्रकार कुल कितने शंकु बनेंगे? तो जो ठोस गोले की त्रिज्या है टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है, छोटे ठोस शंकुओं की त्रिज्या तीन दशमलव पांच सेंटीमीटर है, ठोस शंकुओं की ऊंचाई तीन सेंटीमीटर है, ठोस शंकुओं की संख्या मान लेते हैं एन। तो जब उसको पिघलाएंगे तो पहले का आयतन और बाद का आयतन दोनों आयतन बराबर होगा, तो दोनों के आयतन को बराबर कर देते हैं।
तो प्रश्नानुसार हो गया कि n छोटे शंकुओं का आयतन बराबर गोले का आयतन, शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन pi r square h, n शंकु है तो एन से गुणा हो गया, और गोले का आयतन होता है four upon three pi r cube. अब यहाँ से वन अपान थ्री पाई दोनों तरफ कट जाएगा, तो n into pi r r square h बराबर फोर आर क्यूब, तो एन बराबर four r cube upon r square h. अब यहाँ पर मान रखेंगे और ये देखिए यहाँ पर कट करेंगे तो ये तीन दशमलव पाँच है, पैंतीस या एक सौ पाँच होगा, तो ये तीन, ये भी तीन, और फिर इसके बाद एक तीन उससे कट जाएगा, तीन दशमलव पाँच है इसको भाग देंगे तो इस तरह से आ जाएगा ये टोटल एक सौ छब्बीस। तो जो शंकु बनेंगे इन शंकुओं की संख्या होगी एक सौ छब्बीस। इसका अथवा पार्ट है, एक सेंटीमीटर व्यास वाली आठ सेंटीमीटर लंबी तांबे की एक छड़ को एक समान मोटाई वाले अठारह मीटर लंबे एक तार के रूप में खींचा जाता है, तार की मोटाई ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसमें भी वही है, छड़ का आकार कैसा होगा, बेलनाकार होगा, इसका व्यास एक सेंटीमीटर है, इसकी त्रिज्या एक बटा दो सेंटीमीटर हो गई यानी आधी हो गई, इसकी ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है। जो तार बना रहा है वो अट्ठारह मीटर यानी अठारह सौ सेंटीमीटर हो जाएगा, तो तार यानी उसकी जो त्रिज्या है वो कितनी होगी, तो छड़ का जो आयतन होगा तार के आयतन के बराबर होगा, और दोनों हैं बेलनाकार, तो पाई आर स्क्वायर एच इधर भी, पाई आर स्क्वायर एच इधर भी, दोनों तरफ मान रखेंगे, पाई पाई कट गया, इसके बाद इधर आर वन अपान टू है का स्क्वायर इंटू एट और इधर आ गया आर स्क्वायर माइनस अठारह सौ। अब यहाँ इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आर स्क्वायर बराबर आ जाएगा एक बटा नौ सौ, तो आर बराबर आ जाएगा एक बटा तीस, और इसको भाग दे देंगे दशमलव शून्य तीन तीन सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से ये इसका जो, इसकी जो त्रिज्या है यह मिल गई शून्य दशमलव शून्य तीन तीन सेंटीमीटर। तो इसका डायमीटर यानी इसकी मोटाई कितनी होगी, टू आर के बराबर, तो दो गुणे शून्य दशमलव शून्य तीन तीन यानी zero point zero six six centimetre. तो जो तार की मोटाई होगी यह point zero six six centimetre होगी। या अगर हम इसको मिलीमीटर में लिखते हैं तो क्या करेंगे, एक सेंटीमीटर बराबर होता है दस मिलीमीटर, तो ये आ जाएगा zero point six six millimetre.